है सbasa milde skyn के लिए अच्छी से face massage की ज़रात कोई भी facial oil ले सकते हैं कोई भी जैतुन-ne val का तेल आप भी तेल ले सकते हैं तो जो फेससाज पर मसाज करने के काम कह सके तो इसके लिए सबसे पहले तो उसके लिए आग मैं आपको कुछ ऐसी टेक्निक्स बताऊंगी जिसको करने से एक तो फाइन राइन्स और रिंकल से छोटकारा मिलेगा फेस में ग्लो भी आएगा और फेस अंदर से मॉश्राइज होगा टोंड होगा इसकल्टिंग भी होगी तो आपको चलिए क्योंकि अ स्कल्टिंग वाले फेस चाहिए तो आपको अच्छे से फेस मसाज आनी जरूरी होती है तो चलिए जैसे कि मैं आप देख सकते हैं विना किसी मेकप के मैं फेस वाश यानि की फेस क्लीन करके आ गई हूं में करना हूं तो सबसे पहले फेस वाश करना जरूरी होता है यह फेस ओयल भी है सिफेस मसाज भी आराम से हो सकता है इसमें अगन ओल एंड स्वीट आमंड है तो चलिए इसको लेते हैं सबसे पहले मैं पूरे फेस पेस को पहले लगा लेती हूं क्योंकि बिना किसी ओयल के या और बेस सीरम के फेस पेस पे हाथ नहीं चलाईएगा उस है शुरू होने लगी है लगाने पे ही अब्सॉर्ब हो जा रहा है इसके बाद जो है थोड़ा सा और लिया पहले मैं सबसे पहले फेस को मसाज चुरू करूंगी इसके बाद मैं आऊंगी अपने आइस पे इसके बाद बाद मैं आऊंगी पहले मैं ने मुश्ट्राइस करने के लिए फेस पे उसके बाद मैं टार्गेडट एरियास पर अच्छे से थोड़ा सा रब कर रहे हूं लगाके और उसके बाद मैं चिंद पे आंउँगी और नोस पे आउँगी तो चलिए शुरू करते है सबसे पहले हमें अपने फोरहेट की मसाज करनी है इस हाथ से इसको इस तरह से पकड़ना है और यह देखिए 5 तू 10 टाइम्स अब इस हाथ से इसको इधर से ऐसे पकड़के थोड़ा सा स्किन को पुल करिए घजीटी है और हलका सा और फिर 5 तू 10 टाइम्स अब जो है इसको ऐसे लेकर ऐसे ऐसे उठाके ऐसे यह जिस तरह की हम लोगए आइब्रो की शेप है उसी तरह हम सर पे भी इसी तरह फोर्लेट पे भी शेप बनाएंगे आब अब हमाना इसका चैनल हो गया फाइव टाइम्स इधर का लिया इस तरह से कर लिया अब आते हैं हम लोग आइस पर आइस पर करने के लिए हमको वी बनाना है आप देख लीजिए टेक्निक पूल वी बनानी है 5-10 तैम्स कोशिश करिएगा जब आप मसाज करें तो बाते जादा ना करें यह मुह नहीं आहिलाए तरह से मसाज करने के बाद जो है यह वाली उंगली लेंगे हम अंगुठी के बाद वाली और इससे अंडर आई अब वट डायरेक्शन में मसाज होनी है अब जो है प्रशे पॉइंट पे पॉइंट देना है जब अमने मात्य पे मसाज किती उसको खतम करने समय ही हमको इस तरह से लगके इस तरह से आई आइस के ऊपर यह बीच में जो है या प्रेसर देंगे तो बहुत रिलेक्स फील होगा अब जो है आइस हमारा मसाज हो गया फोर हेंट मसाज हो गया अब हम नोस की तरह बढ़ते हैं नोस की मसाज जो है आपको यह दोनों फिंगर इस तरह से करेंगे इसी के साथ साथ हमारे यह वारी मसाज भी हो जाती है आप लोग देखेगा यह यहां तक आती है अब इसको 5-10 टाइम्स करना है इस तरह से अब इस पे प्रेशर देना है प्रेशर पॉइंट पे प्रेशर देना है बहुत लाइट से प्रेशर देना है इस तरह से लेकर यह जो चीज होती है यह इस पे आपको प्रेशर देना है इसको प्रेशर देने से आपके पूरे फि काफी अच्छा सा फील होता है इते जो भी मास्पेशिय हो हम लोकी टाइट है या बात कर रहे हैं सरा दिन इस सब्स्पाइब हो जाती है् वह देर्ब अधीरे पड़ती हैं रेलाक्स फील होता है यह प्रेशर प्रेशर दिने से क्डातना देलाई को गालों को स्कल्ट करना है इसके लिए हम इसी उंगली को इस तरह से यह मोड़ेंगे और इस तरह का बना लेंगे अप्वार्ड डारेक्शन में अब जो है अगोठा यहां के लिए अंगोठा लेंगे जिनके नाखून है या एक्स्टेंशन है वह इसको कडाने इस करने से छिल सकता है इसके लिए इनका जो है इस तरह का बना लीजए और उससे यह अच्छा लगता है कि जैसे लगता है नेंदाने लगे रही है कि याद रहे सबसे पहले हमें पूरा फेस को मस्ट्राइज कर लेना यानि कि पहले और लगा के अच्छा से लगा लेना है उसके बाद हर टार्गेटेट एरिया पर अलग से फिर से और लेकर मसाज करनी है पहले वाला है इसकिन को थोड़ा कर लगाने के लिए दूसरी बार आप जब टार्गेटेड एड़ेटेट ओले पर मसाज देने जा रहे हैं इसको वह फइब तो टैंटांस आपको कर लेना है उसके बाद जो है यह राफिंग एरिया होता यह लाफिंग मन जाती है इसके लिए आपको झाल झाल प्राइन से लगद। यह कोईलो में विबात खुवाएंस नहीं आएंगी। अब चन एरिया। तो कोईली सीघुटलि!!! यह देखिए चुटकी चिन के लिए इससे डबल चिन से भी चुटकारा मिलेगा और जो लाइन भी आपकी बहुत अच्छी शेप में आएगी कि अब एर्स की मसाज है कि थोड़ा सा हलका सा इसको पुल कर लीजिए काफी अच्छा फील आता है अब यह आपको गले का कि थ्री थ्री टाइम्स हम गले में करते हैं फाइट टैम्स अब देख सकते हैं आपको काफी अब मतलब एक दम वैसा लग रहा होगा अपवर्ड में हो रहा होगा लिफ्टिंग फेस लग रहा होगा और काफी अच्छे से मेरा ओयल जो है वह वह फेस में सिर्ण वह बसक्तिन आपको अप्रीस लिए और यह काफी अच्छे से मारे की मसाज वो चुकी है हफ्ते में एक बार या दो बार मसाज कड़िया और यंगर लुकिंग पाईस्किन पाईस से आपके फेस के मुस्ल्स को डिलाक्सेशन मिलता है फेस में ग्लो आता और फेस अंदर से रिपेयर भी होता है क्योंकि आप जो और या बादम को आमन और नारियल ओए या आपके फेस को नरिश भी करता है तो बिल्कुल करिए स्क्रप्टिंग फेस के लिए स्क्रप्टिंग मसाज करिए फेस मसाज करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को फर्स टाइम देख रहें सब्सक्राइब कर दीजेगा इस चैनल में आपको मेकप स्किन क्यार और फेस क्यार बाडी क्यार से रिलेटेड सारी विडियो मिल जाएंगी तो प्लिस सपोर्ट करें विडियो लाइक करें कॉमन सक्षिन में दुरूर बता है कि आपको कैसा लगा मिलते हैं नेक्स विडियो पे तब तक के लिए लव यू आल